उम्मीद करता हूं फ्रेंड्स कि आपने onpassive का Official Channel जरूर चेक किया होगा। अगर नहीं चेक किया है तो जरूर चेक कीजिए। जी हाँ फ्रेंड्स, बुर्ज खलीफा से लाइव स्ट्रीमिंग को शेड्यूल कर दिया गया। अगर आप चैनल पे जाएंगे, चैनल पे आप देख पाएंगे कि वहाँ पर लाइव स्ट्रीम को शेड्यूल कर दिया गया है। डेट क्या है? डेट है टुमारो का, यानी कि 7 सितंबर इंडियन टाइम के अनुसार रात में दस बजकर पच्चीस मिनट से ये लाइव स्ट्रीमिंग स्टार्ट हो जाएगा। अगेन रिपीट करता हूँ कि 7 सितंबर यानी कि कल इंडियन टाइम के अनुसार रात में दस बजकर पच्चीस मिनट से ये लाइव स्ट्रीम स्टार्ट हो जाएगा फ्रेंड्स। और ये लाइव स्ट्रीम किस लिए रखा गया है? जी हाँ फ्रेंड्स, ओ कनेक्ट के रिगार्डिंग आप सभी जानते हैं, ओ कनेक्ट को as a paid product commercially market में लाइव कर दिया गया है, ग्लोबल मार्केट में लाइव कर दिया गया है, आप सभी जानते हैं। तो इसी की रिगार्डिंग ये लाइव स्ट्रीमिंग होने वाला है बुर्ज खलीफा से। और अगर 7 सितंबर को बुर्ज खलीफा से लाइव स्ट्रीमिंग होने वाला है ओ कनेक्ट के रिगार्डिंग, तो मुझे ऐसा लगता है फ्रेंड कि यहाँ पे वेबिनार भी हो सकता है। वेबिनार के रिगार्डिंग अभी इकोसिस्टम में कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं आई है, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि कल यानी कि 7 सितंबर को लाइव स्ट्रीमिंग के दौरान इसी के आसपास वेबिनार भी हो सकता है। अगर वेबिनार होना होगा तो इसकी इन्फॉर्मेशन या तो शाम तक आ जाएगी, रात में आ जाएगी, या फिर कल मॉर्निंग में आ जाएगी फ्रेंड्स, अगर वेबिनार होना होगा तो। ये मैंने अपनी समस्या आपको बताया है, मुझे ऐसा लगता है कि वेबिनार हो सकता है। फिलहाल हमें बैक ऑफिस के साथ बने रहना है, जो भी अपडेट होगा, जो भी इंफॉर्मेशन होगा, हमें इकोसिस्टम के जरिए मिल जाएगा फ्रेंड्स। इसके अलावा दो पॉइंट्स के बारे में आपको और बताना चाहता हूँ। पहला User Manual के बारे में, दूसरा FAQs के बारे में। अगर आपने चेक नहीं किया फ्रेंड्स तो ज़रूर चेक कीजिए, हमारा user manual and FAQs update हो चुका है। और ये अपडेट उसी समय हो गया था जिस समय हमारा नया इकोसिस्टम लाइव हुआ था, नया ओ कनेक्ट लाइव हुआ था। अगर आपने चेक कर लिया बहुत अच्छी बात है, अगर चेक नहीं किया तो ज़रूर चेक कीजिए। काफ़ी लोगों का क्वेश्चन आता है कि सूरज जी कि ओ कनेक्ट के पेड वर्जन की रिगार्डिंग एक नया कंप्लीट वीडियो बनाइए जिसमें हम सभी को पता चल पाए कि ओ कनेक्ट को कैसे यूज़ करना है। तो यहाँ पर आप सभी को बताना चाहूँगा फ्रेंड्स कि इसके लिए आप लोग User Manual को चेक कीजिए, FAQs को चेक कीजिए। अगर आपने इन दोनों चीज़ों को आपने अच्छे से पढ़ लिया, समझ लिया, तो आपको किसी वीडियो की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि यहाँ पे टेक्स्ट के साथ में, इमेज के साथ में, स्क्रीनशॉट के साथ में, एग्जाम्पल के साथ में सब कुछ बताया गया है। FAQs में अगर आप चेक करेंगे फ्रेंड्स, चाहे वो हमारा इकोसिस्टम हो, नया इकोसिस्टम, या फिर हमारा ओ कनेक्ट हो, दोनों के लिए कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दिया गया है। फीचर्स क्या है, कैसे यूज़ करना है उसके बारे में बताया गया है, उसका मतलब क्या है ये भी बताया गया है, उसका यूज़ कैसे करना है ये भी बताया गया है FAQs में। अगर आप User Manual को चेक करेंगे, चाहे वो इकोसिस्टम का हो या फिर ओ कनेक्ट का हो, तो उसमें कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दिया गया है, एग्जाम्पल के साथ में दिया गया है, स्क्रीनशॉट के साथ में दिया गया है, इमेज के साथ में दिया गया है, साथ में टेक्स्ट भी दिया गया है। टेक्स्ट यानी कि वहाँ पे स्टेप्स भी बताए गए हैं कि आपको इस प्रकार से इसे यूज़ करना है। फॉर एग्जाम्पल अगर किसी फीचर को एक्सप्लेन करना है तो वहाँ पर उसका स्क्रीनशॉट, पूरा इमेज वहाँ पे दिया गया है, उसके लिए क्या करना है स्टेप्स भी वहाँ पे बताए गए हैं। इसके बाद ये करना है, इसके बाद ये करना है, इस पर क्लिक करना है, उस पर क्लिक करना है, कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको वहाँ पे दिया गया, सभी स्टेप्स वहाँ पे बताए गए हैं। तो इस प्रकार से हमारा User Manual रेडी किया गया है इकोसिस्टम का, ओ कनेक्ट का, अदर प्रोडक्ट का, आप हर एक का वहाँ पे आप चेक कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों ने चेक किया होगा, अगर नहीं चेक किया है तो ज़रूर चेक कीजिए, खासकर नया इकोसिस्टम एंड ओ कनेक्ट का FAQs and User Manual जरूर चेक कीजिए। साथ में अगर आपको टाइम मिले, जब भी टाइम आपको मिले तो अदर प्रोडक्ट को भी आप चेक कर सकते हैं फ्रेंड, कोई दिक्कत नहीं है। जब भी आपको टाइम मिले तो आप नॉलेज लेते रहिए ONPASSIVE के रिगार्डिंग या फिर ONPASSIVE के प्रोडक्ट के रिगार्डिंग। अगर आप नहीं जानते हैं कि User Manual या फिर FAQs आपको कहाँ मिलेगा तो शॉर्ट में आपको बता देता हूँ फ्रेंड्स, जहाँ से आप माई प्रोफाइल को ओपन करते हैं वहाँ पर आपका user manual, FAQs, document, logout का सारा वहाँ पर ऑप्शन रहता है। तो वहाँ पर देखिएगा, फॉर एग्जाम्पल आपको FAQs चेक करना है तो वहाँ पर लिखा रहेगा FAQs, आप सिंपली उस पर क्लिक कर दीजिए। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने कंप्लीट पेज ओपन हो जाएगा, जहां पर आपका दो एरो होगा आगे पीछे करने के लिए, लेफ्ट राइट में करने के लिए, तो आप उसके ज़रिए आगे पीछे हो सकते हैं, लेफ्ट राइट हो सकते हैं, उसके ज़रिए आप एक प्रोडक्ट से दूसरे प्रोडक्ट में जा सकते हैं। तो जिस भी प्रोडक्ट के रिगार्डिंग आपको FAQ चेक करना है, फॉर एग्जांपल आपको ओ कनेक्ट के रिगार्डिंग चेक करना है तो स्क्रॉल कीजिए, एरो पे क्लिक कीजिए, एरो पे क्लिक करते करते आप स्क्रॉल कीजिए, जहां भी आपको ओ कनेक्ट दिखाई दे तो सिंपली आपको ओ कनेक्ट पे क्लिक कर देना है। ओ कनेक्ट पर क्लिक करते ही क्या होगा, ओ कनेक्ट के रिगार्डिंग जितने भी FAQs होंगे वो आपके सामने ओपन हो जाएंगे। आप स्क्रॉल करते जाइए ऊपर से नीचे की ओर, नीचे से ऊपर की ओर, जहां भी आपको जाना है स्क्रॉल कीजिए, हर एक FAQs को आप चेक कीजिए। अगर किसी भी FAQs के बारे में जानना है तो सिंपली उस पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करते ही क्या होगा, उसके रिगार्डिंग जो भी इन्फॉर्मेशन होगी वो आपके सामने ओपन हो जाएगा। इस प्रकार से आप आराम से, चाहे वो ओ कनेक्ट हो या फिर इकोसिस्टम हो, इसी प्रकार से आप हर एक सर्विसेज की रिगार्डिंग FAQs को आप चेक कर सकते हैं। इसी प्रकार से आपका User Manual भी है, जहाँ से आपने FAQs पर क्लिक किया था तो उसी के जस्ट नीचे आपको User Manual भी दिख जाएगा, उस पर आप क्लिक कीजिए। क्लिक करते ही आप पेज पर पहुंच जाएंगे, वहां भी आपको दो एरो दिखाई देगा, लेफ्ट राइट करने का, स्क्रॉल करने का, उस पर क्लिक करके फॉर एग्जांपल आपको ओ कनेक्ट का User Manual डाउनलोड करना है, डाउनलोड करने का ऑप्शन वहां पे मिल जाएगा, आप उसको अपने फ़ोन में डाउनलोड कर सकते हैं फ्रेंड। फॉर एग्जांपल आपको ओ कनेक्ट का FAQs यानी कि आपका User Manual डाउनलोड करना है तो ओ कनेक्ट पर सिंपली आप क्लिक कर दीजिए। क्लिक करते ही हल्का सा स्क्रॉल कीजिए, नीचे देखिए डाउनलोड का ऑप्शन मिलेगा, डाउनलोड पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करते ही कुछ ही सेकंड के अंदर आपके फ़ोन में आपका जो ओ कनेक्ट का User Manual है वो डाउनलोड हो जाएगा पीडीएफ के रूप में। उसके बाद डाउनलोड होने के बाद आप अपने फ़ोन के फाइल मैनेजर को चेक कीजिए, जहां पर आपका पीडीएफ डाउनलोड होता है तो वहां पर आपको डाउनलोड हुआ दिखाई देगा। सिंपली आप उस पर क्लिक कर दीजिए, आपका पीडीएफ ओपन हो जाएगा। ओपन करने के बाद आप आराम से वहां पे पढ़ सकते हैं फ्रेंड। तो इसी प्रकार से आप ओ कनेक्ट का कर सकते हैं, इकोसिस्टम का कर सकते हैं, हर एक प्रोडक्ट का आप कर सकते हैं, चाहे वो User Manual हो या फिर FAQs हो। FAQs भी आप हर एक का चेक कर सकते हैं। अगर आप चेक करते हैं, पढ़ते हैं, समझते हैं तो आपको काफ़ी अच्छी इन्फॉर्मेशन मिलेगी, आपको पता चल जाएगा कि आपको किस प्रकार से इसे यूज करना है फ्रेंड। सो उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स कि आप सभी लोग User Manual एंड FAQs को जरूर चेक करेंगे एंड वहां से ज़्यादा से ज़्यादा नॉलेज लेने की कोशिश करेंगे। और कल के यानी कि 7 सितंबर के इवेंट के लिए यानी कि बुर्ज खलीफा से होने वाले लाइव स्ट्रीमिंग के लिए तैयार रहिए। रियल टाइम पे ये लाइव स्ट्रीमिंग स्टार्ट हो जाएगा फ्रेंड्स।